Saradha घोटाले में पुलिस कमिश्नर Rajiv Kumar की भूमिका की जाँच के लिए पहुँची CBI की टीम और पुलिस के बीच रविवार को हुए टकराव के बाद पर बंगाल की सीएम Mamata Banerjee ने मोदी सरकार के खिलाफ धरना शुरू कर दिया है। दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal, सपा अध्यक्ष Akhilesh Yadav, आंध्र के CM Chandrababu Naidu, जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री Omar Abdullah समेत नौ विपक्षी दलों के नेताओं ने ममता का समर्थन किया है। बंगाल और केंद्र सरकार के बीच टकराव का यह पहला मामला नहीं है। तीन महीने के भीतर ऐसी तीन घटनाएँ हो चुकी हैं। 16 नवंबर 2018 CBI को राज्य में जाँच से रोका। ममता ने भाजपा पर आरोप लगाया कि वह CBI और दूसरी एजेंसियों का इस्तेमाल अपने फायदे के लिए कर रही है। ममता सरकार ने प बंगाल में CBI को जाँच करने से रोक दिया। डीएसपी एक्ट के मुताबिक CBI को राज्यों में जाकर जाँच करने का अधिकार है, लेकिन इसके लिए आम सहमति जरूरी होती है। 6 दिसंबर 2018 ममता ने भाजपा को रथ यात्रा की इजाजत नहीं दी। बंगाल सरकार ने राज्य का माहौल बिगड़ने का हवाला देते हुए भाजपा को रथ यात्रा की इजाजत नहीं दी। इस फैसले के खिलाफ भाजपा Calcutta High Court पहुँची। यहाँ सिंगल बेंच ने भाजपा को रथ यात्रा की इजाजत दी, लेकिन डिवीजन बेंच ने इस फैसले को पलट दिया। इसके बाद भाजपा सुप्रीम कोर्ट पहुँची। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाजपा रथ यात्रा के लिए रिवाइज्ड प्लान करे। अदालत ने ममता सरकार से कहा कि भाजपा को जनसभा और रैलियों की इजाजत दी जाए। 29 दिसंबर 2018 डेटा शेयरिंग से ममता का इनकार। Mamata Banerjee ने राज्य के सभी विभागों से कहा कि वे केंद्र के साथ डेटा शेयर ना करें। उन्होंने कहा कि केंद्र राज्य को नियंत्रित करने के लिए इस डेटा का इस्तेमाल कर रहा है और यह संघीय ढांचे में दखल है। ममता सरकार ने आयुष्मान भारत समेत केंद्र की कई योजनाएँ भी प बंगाल में लागू नहीं की। योगी का हेलीकॉप्टर नहीं उतरने दिया। दक्षिणी दिनाजपुर जिले में रविवार को उत्तर प्रदेश के सीएम योगी आदित्यनाथ की गणतंत्र बचाओ रैली होनी थी, लेकिन राज्य सरकार ने पूर्व सूचना के बगैर योगी के हेलीकॉप्टर उतारने की मंजूरी रद्द कर दी। इसके चलते सीएम योगी रैली में नहीं पहुँच पाए। इसके बाद उन्होंने फोन और ऑडियो लिंक के जरिए लोगों को संबोधित किया। टकराव की वजह भाजपा का प बंगाल में 22 सीट जीतने का लक्ष्य है। 2019 लोकसभा चुनाव में भाजपा ने प बंगाल की 42 सीटों में से 22 सीटें जीतने का लक्ष्य रखा है। 2014 में भाजपा को यहां दो सीटें मिली थीं और तब पार्टी का वोट शेयर सोलह आठ परसेंट था। 2016 विधानसभा चुनाव में भाजपा ने तीन सीटें जीती, वोट शेयर दस दो परसेंट था। पिछले साल फरवरी में एक लोकसभा और एक विधानसभा सीट पर हुए उपचुनाव में भाजपा दूसरे नंबर की पार्टी बनी। पंचायत चुनाव में भाजपा दूसरे नंबर की पार्टी बनी। टीएमसी ने इकतीस सौ दो ग्राम पंचायत सीटों में से बीस हज़ार आठ सौ अड़तालीस सीटें जीती। भाजपा पाँच हज़ार छह सौ छत्तीस सीटें जीतकर दूसरे नंबर पर रही। इसी महीने ठाकुर नगर में मोदी की सभा हुई। मोदी यहां मतुआ समुदाय की नेता वाणी देवी से मिले। यहां की पांच सीटों पर मतुआ समुदाय निर्णायक भूमिका में है।